दोस्तों, यूक्रेन ने भारतीयों को स्टूपिड कहा है। यूक्रेनियन टॉप ऑफिशियल ने कहा है, भले आज भारत लूनर लैंडिंग अचीव कर लिया हो, भले चांद के सरफेस पे इंडिया का रोवर चलता हो, लेकिन भारतीय को दुनिया की समझ नहीं है, भारतीयों को ज्यादा समझ नहीं आता, दे आर इंटेलेक्चुअली वीक और वो स्टूपिड हैं, सिंपल शब्दों में जिसको कहते हैं। तो इस प्रकार का बयान आया है। और दोस्तों यहां पर देखने वाली बात क्या है कि आखिर किस बात की परेशानी है यूक्रेन को, क्योंकि ये पहली बार नहीं है जब उन्होंने भारत के खिलाफ जहर उगला है। इससे पहले भी आपको मालूम होगा किस प्रकार से मां काली की अभद्र तस्वीर ट्विटर के ऑफिशियल हैंडल ने शेयर की थी, और जिसके बाद आपको मालूम ही है किस प्रकार से मां काली का जब प्रकोप आया ट्विटर पे, यूक्रेन पे, तो वहां पर मीट ग्राइंडर, यूक्रेन की हालत मीट ग्राइंडर कहते हैं, जहां पे लोग जा रहे हैं, जवान लड़के जा रहे हैं, और जैसे मीट ग्राइंड होता है वैसे अनफॉर्चुनेटली वहां पे ह्यूमन फ्लेश ग्राइंड हो रहा है। ये हालत हो गई यूक्रेन की। उसके बाद भी नहीं समझे और अभी भी भारत पर कहीं ना कहीं आप देखें तो इसी प्रकार से अभद्र अभद्र टिप्पणी करते जा रहे हैं। तो इसके पीछे कारण क्या है? क्या दिल्ली डिक्लेरेशन जी ट्वेंटी में जो हुआ है उससे यूक्रेन तिल मिलाया हुआ है, या बात कुछ और है? आइए आज की क्लास में जानते हैं। सबसे पहले आप देखिए, ये न्यूज में बहुत ज्यादा कवर किया जा रहा है। यूक्रेनियन ऑफिशियल ने कहा इंडियंस का वीक इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल होता है, मतलब सिंपल शब्दों में बेवकूफ हैं, स्टूपिड हैं, समझ नहीं आती। क्या हुआ है एग्जैक्टली controversy में दोस्तों? ये जो व्यक्ति यहां पे आप देख रहे हैं ना, यही है Ukrainian presidential adviser Mykhailo Podolyak. अब दोस्तों ये कोई ऐसे वैसे व्यक्ति नहीं है, डायरेक्टली यूक्रेनियन प्रेसिडेंट जेलेंस्की के एडवाइजर है ये आदमी, और इसने ये टिप्पणी की है। उसने Sputnik के अनुसार एक आर्टिकल आया है Sputnik में, जिसमें जो स्टेटमेंट है उसमें अगर आप देखें तो उसने कहा है कि इंडिया और चाइना का वीक इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल है, पोटेंशियल है, यानी कि इनको ज्यादा समझ नहीं है। हालांकि इस बयान से अब ये मुकर चुका है यूक्रेन, लेकिन अभी भी बयान जो दिया है ऐसा नहीं Sputnik में आया है तो गलत है कि रशियन प्रोपेगेंडा है। रशियन, रशिया इसको जरूर इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन जो कहा है वो बिल्कुल सत्य है। तो क्या इसने कहा है, मतलब इसमें कुछ झूठ नहीं है, भले ये जो कह रहा है वो बिल्कुल सरासर गलत हो, लेकिन इसने कहा है। तो इन डिटेल क्या एग्जैक्टली इसका स्टेटमेंट है वो आपको जल्दी से मैं बताता हूं। तो इसने कहा है कि इंडिया, चाइना और बाकी देशों के साथ क्या गलत हो रहा है। दिक्कत ये है कि ये समझ नहीं पा रहे, ये एनालाइज नहीं कर पा रहे कि ये जो कदम उठाते हैं, ये जो स्टेप्स लेते हैं, उसका क्या नतीजा होता है, उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। कारण क्या है? क्योंकि इन देशों का इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल बड़ा वीक है, समझ कम है, इनको ज्यादा समझ नहीं आता। सिंपल शब्दों में जिसको स्टूपिड कहते हैं, इंडिया, चाइना और बाकी देश स्टूपिड हैं। ये बाकी देश मोस्ट लाइकली तुर्की की यहां पे बात वो कर रहा है। उसके आगे पढ़िए क्या लिखा। हाँ, भले ये साइंस में इन्वेस्ट करते हैं, मानता हूं इंडिया का आज एक lunar rover लॉन्च हो गया है जो इस वक्त मून की भूमि पर चल रहा है, मून के सरफेस पर चल रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि ये देश यानी भारत पूर्ण रूप से समझ पाता है कि मॉडर्न वर्ल्ड क्या है, दुनिया कैसे चलती है। भारत को समझ नहीं आता, भले उसका lunar rover चांद पे चलता हो और वो टैंक के लिए भी भीख मांगता है वो देश, वो कह रहा है भले उसका lunar rover चांद पे चल रहा है, उसको दुनिया की समझ नहीं है। कारण क्या है ना दोस्तों, ये जो यूक्रेन में इस वक्त ऑफिशियल्स बैठे हुए हैं, इनको आए दिन यही आरोप लग रहा है, दे आर व्हाइट सुप्रीमेसिस्ट, वही इस वक्त पूरा यूक्रेन चला रहे हैं, मॉडर्न नियो नाजीज हैं ये सब, ऐसा भी इन पे आरोप लगता है। और इन बयान से यही पता चल रहा है कि हम तो व्हाइट सुप्रीमेसिस्ट हैं, हम तो व्हाइट हैं, हमें दुनिया की खबर है, हम दुनिया को अच्छे से जानते हैं, तुम सबके सब बेवकूफ हो, तुमको तो रूल करने का भी अधिकार नहीं होना चाहिए, यही कहना चाह रहे हैं। अब दोस्तों यहां पे समझते हैं रशिया कैसे पूरे के पूरे इंटरव्यू का इस्तेमाल कर रहा है। दोस्तों ये इंटरव्यू कोई आज नहीं हुआ है, भले 12 सितंबर को Sputnik ने इसे पब्लिश किया है, लेकिन ये ओल्ड इंटरव्यू है, ओल्ड वीडियो है जो अब जाके आया है। रशिया ने टाइम देख के इसको निकाला है, पहले नहीं निकाला, अब निकाला। क्यों निकाला अब, तो दोस्तों वो भी उस पर चर्चा करेंगे, पर उससे पहले समझते हैं ये इंटरव्यू हुआ क्यों। कारण इंडिया था दोस्तों, इंडिया का Chandrayan 3 सक्सेसफुल हुआ था, तो इसके पास गए थे इंटरव्यू लेने, आपका क्या बयान है, आप क्या कहेंगे, Chandrayan 3 इंडिया जैसा देश करके दिखा दिया, दुनिया में कोई देश नहीं है जो लूनर साउथ पोल में लैंड किया हो, इंडिया ने कर दिया, इस पर क्या कहेंगे। तो इस पर जो मिर्ची लगी उसी का यह नतीजा था। उसने क्या कहा कि उसने कहा कि हाँ इंडिया भले चांद पे लैंड कर गया हो, लेकिन इंडिया पूर्ण रूप से नहीं समझता मॉडर्न दुनिया कैसे चलती है, वो तो बस व्हाइट सुप्रीमेसिस्ट लाइक यूक्रेन समझ सकते हैं, हमको थोड़े ही आएगा वो समझ। तो ये बात है। अब इसको Sputnik राह देख रहा था, वो पहले देखा होगा g20 में कुछ हो तो उस वक्त निकाला जाए, लेकिन g20 में सब कुछ स्मूथली निकलता रहा तो वो होल्ड करके रखा, पकड़ के रखा, और अब जब देखा चलो अब इस वीडियो का कोई काम नहीं है तो अब निकाल देते हैं, इससे पहले तवा बिल्कुल ठंडा हो जाए, तो उसने समय रहते निकाल दिया। और हुआ भी यही, इंडिया में अगर आप देखें तो हम सब इस पर चर्चा कर रहे हैं। यूक्रेन दोस्तों इसी प्रकार के बयान के लिए जाना जाता है, एंटी इंडिया हेट्रेड कूट कूट के भरी हुई है। इस साल के अप्रैल की बात है, आपको मालूम होगा किस प्रकार से डिफेंस ऑफ यूक्रेन ने मां खाली, मां काली की अभद्र तस्वीर शेयर की थी, जिसमें उन्होंने मैन, मैरिलिन मुनरो के जो पोज है जिसमें वो फेमस है, उस पोज में मां काली को दिखाया था। तो इस प्रकार से मां काली को अगर वो इस प्रकार से मां काली की अगर वो अभद्र तस्वीर शेयर कर रहे थे तो उसका नतीजा भी वो भुगत रहे हैं। वैसे ही अगर आप देखें तो आप यहां पे देखिए किस प्रकार से एंटी इंडिया स्टैंड उनका रहा है। ट्रिब्यून का ये आर्टिकल है, past ties with Pakistan must not hit India Ukraine relations, Kyiv ने कहा है। यहां पे दोस्तों आप जो तस्वीर में देख रहे हैं ये है यूक्रेन की first deputy foreign minister Emine Dzhaparova.
ये न्यू दिल्ली पहुंची जी ट्वेंटी के पहले, है ना, शरण में भारत के कि बुला लो बुला लो, जेलेंस्की को भी जी ट्वेंटी में बुला लो। ये ये कहीं ना कहीं भिक्षा मांग रही थी वो उस वक्त। उस भिक्षा मांगते वक्त सुनिए इन्होंने क्या कहा। इन्होंने कहा, न्यू दिल्ली को कहा, आप भूल जाइए ना पास्ट में कीव यानी यूक्रेन का क्या डैलियंसेस रहा है Pakistan के साथ। दोस्तों यहां पे जो शब्द आप देख रहे हैं ये डैलायंस नहीं है, दिस इज डैलियंस। डैलियंस का मतलब जानते हैं क्या होता है? Casual romantic relationship, time pass जिसको कहते हैं ना, टाइम पास कर रहा था उसके साथ, उसको डैलियंस कहते हैं। तो यूक्रेन कह रहा है हम जो Pakistan के साथ टाइम पास कर रहे थे उसको मत लीजिए सीरियसली। हमने भले यूएन में, कश्मीर में मिलिट्री सप्लाई लिया Pakistan से, कश्मीर मुद्दे में Pakistan को सपोर्ट किया, यूएन में Pakistan को सपोर्ट किया, वो सब तो टाइम पास था, डैलियंस था, उसको भूल जाइए। अब हम आपके साथ खड़े रहेंगे, हमको आप मदद कीजिए। क्या मदद करना है? भिक्षा मांग रहे थे कि जेलेंस्की को बुला लीजिए जी ट्वेंटी में, भारत में, दिल्ली में। यही भिक्षा मांगने उस वक्त ये आई थी। तो ये बताता है दोस्तों किस प्रकार से एंटी इंडिया स्टैंड यूक्रेन का हमेशा रहा है। आज जब वो फंस गया है तो कह रहा है भूल जाइए ना, क्यों याद रखते हैं। लेकिन वो पास्ट में ये सारी ओछी हरकतें करता रहा है और उसी का ये सब नतीजा आप इस वक्त देख रहे हैं। अब देखते हैं दोस्तों क्या क्लैरिफिकेशन दिया है। जाहिर सी बात है इंडियन इंडिया ने तो इसको सीरियसली लिया नहीं, बोला कि जरूरत भी नहीं है, है ना, हाथी चले बाजार कुत्ते भौंके हजार, कुछ वैसी ही बात है, बोलने दो जिसको जो बोलना है, क्या इस पे छोटी छोटी बातों पे मुद्दा उठाएं। लेकिन यूक्रेनियन एम्बेसी जो दिल्ली में मौजूद है उन्होंने वही कहा जो हमारे पॉलिटिशियंस कहते हैं, अरे उनका पर्सनल निजी राय है, हमारा वो राय नहीं है, पॉलिटिकल पार्टी का ये राय नहीं है सनातन के बारे में कोई क्या कह रहा है, हमारा ये राय नहीं है, वो उसका पर्सनल राय है, यही कहते हैं ना। बस वैसे ही यूक्रेन ने भी कह दिया कि ये जो कमेंट कह रहे हैं ये पोडोलियाक का पर्सनल थॉट है, Ukraine ministry of foreign affairs या प्रेसिडेंट ऑफ यूक्रेन का ऑफिशियल पोजीशन नहीं है। और ये कह के जेलेंस्की छुट्टी छुड़ा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा जी ट्वेंटी और यूक्रेन ये भी आपस में कनेक्टेड हैं। आपको मालूम है किस प्रकार से भिक्षा मांग रहे थे कि इंडिया को बुला लीजिए, बुला लीजिए, इंडिया से भिक्षा मांग रहे थे। उसके बाद जी ट्वेंटी में वो चाहते थे कि रशिया की निंदा हो, लेकिन इंडिया होने नहीं दिया। जो लैंग्वेज था उस पर अगर आप देखें तो रशिया की डायरेक्टली निंदा नहीं हुई और ये भारत करके दिखाया और सारे देशों से ज्वाइंट डिक्लेरेशन भी हुआ, ये भी अचीवमेंट हुआ। तो ये इंडिया ने करके दिखाया। तो इसके बाद यूक्रेन बड़ा नाराज था, उसने कह दिया G twenty has nothing to be proud of, G twenty को कोई भी कारण नहीं है कि किसी चीज पे वो गर्व महसूस करे। उसने जी ट्वेंटी के बारे में यूक्रेन ने कहा हम ग्रेटफुल हैं कनाडा जैसे मेरे, मैं डाल रहा हूं कनाडा, उसने कहा हम ग्रेटफुल हैं अपने पार्टनर्स के, जैसे कि मैं आपको बता देता हूं कनाडा जिसने प्रयास किया कि स्ट्रॉन्ग वर्डिंग हो जी ट्वेंटी के टेक्स्ट में।
लेकिन इंडिया होने नहीं दिया। इसलिए उसने कहा लेकिन जो रशिया का एग्रेशन अगेंस्ट यूक्रेन रहा है, जी ट्वेंटी ने उसको उजागर नहीं किया, इसलिए G twenty has nothing to be proud of. Ministry of foreign affairs spokesperson Oleg Nikolenko ने यह कहा। तो यह बताता है दोस्तों, मिर्ची तो बहुत सारे कारणों से लगी है, जिसमें क्योंकि इंटरव्यू पुराना है, लेकिन तब तक जी ट्वेंटी में जेलेंस्की को आने से रोक लग चुका था, तो तब से मिर्ची लग रही है। अब जाहिर सी बात है ये थोड़ी और बढ़ गई होगी। अब Sputnik जाए जाके नया इंटरव्यू ले तो और भी बहुत जगह से धुआं निकलता हुआ दिखने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को वापस याद दिलाना चाहूंगा, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की दूसरी क्लास आज वापस शाम को सात बजे होगी। पहली क्लास तो कल हुई थी, आप सभी ने उसे देखा भी, उसके लिए बहुत बहुत आप सभी का साधुवाद। चैनल में पांच सौ इकहत्तर सब्सक्राइबर हो चुके हैं। आप लोगों से निवेदन है इस नंबर को बढ़ाएं, कृपया करके इस नंबर को और आगे लेके जाएं। जिस प्रकार से आप मुझे प्यार, प्यार बाकी प्लेटफॉर्म्स में देते रहे हैं वो यहाँ पर भी दें, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म हमारा अपना खुद का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना कोई ऐड होता है ना कुछ होता है, सीधा आपके सामने कंटेंट आता है। तो इसी प्रकार का प्रेम देते रहें, कृपया करके हमसे जुड़ें, चैनल सब्सक्राइब करें और आप सभी को हमसे जुड़ने, जो जो जुड़े हैं उन सब के लिए, उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद।